मेरा नाम कमल गुपतर है और मैं आज अपना यूट्यूब चैनल मेकैनिकल मिराकल की शुरुवात कर रहा हूं मेरे लेक्टर स्पेशली गेट एक्जाम के लिए हैं मेकैनिकल स्टुएट के लिए पर यह आपको IES, PSU, SSC, University एक्जाम में शूर्ली हेल्प करेंगे सबसे पहले मैं उन दो लोगो वो थिंश करना चाहता हूं सबसे पहले मेरे सब्जेक्ट टीचर जिन्होंने मुझे सब्जेक्ट पढ़ाया मिस्टर अमीत कपकड और नमबर दो मिस्टर जैपाल विशुकर्मा यूटूब पर भी उनका चैनल है mathematics teacher है उन्हीं से इंस्पार होगे मैंने चैनल स्टार्ट किया है और आपको अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो जुरूर लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए ताकि किसी जुरूर्थ पन स्टुडेंट के काम आसके तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं theory of machine टॉम आपको पता यह उसमें दो पार्ट है कॉम और डॉम का मतलब है kinematics of machine और डॉम का मतलब है dynamics of machine kinematics सबसे पहले डिसकस करने के what do you mean by the kinematics what do you mean by the kinematics kinematics is the study of motion without considering the basic cause of the motion देकि basic cause किसी भी मोशन का क्या होता है force होता है और force अपने बच्पन से पड़ाया है force is equal to me जहां force होगा वहां mass आएगा और kinematics में आपने पहले ही बोल गिये कि basic class को consider नहीं करेंगे यानिकि हम force को consider नहीं करेंगे जब force consider नहीं करेंगे तो यानिकि पूरे kinematics ट्रम में कोई भी kinematics ट्रम में mass नहीं होगा तो kinematics क्या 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 स्टेडी करती है velocity, acceleration, velocity क्या है ds by dt, rate of change of displacement, acceleration, rate of change of velocity and jert rate of change of acceleration acceleration change होता है तो जर्क आता है जर्क मतलब जो जर्का example क्या है इसका kinematic viscosity हम इसको discuss अभी थोड़ देर में करते हैं next हम बढ़ते है dynamics की तरफ, dynamics क्या है, dynamics में हम basic cause को consider करते है motion के, that is हम force को consider करते है तो जब भी कोई भी dynamics की unit होगी, dynamics के under होगी, उसमें mass की trim जरूर आएगी, इसकी unit है dynamic viscosity आप इसको fluid mechanics में अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, tau is equal to mu into du upon dy, tau क्या है, c stress है, du upon dy क्या है आपका du upon dy आपका velocity gradient है, देखिए जो c stress की unit क्या है, newton per meter square है, और du upon dy क्या है, du की होगी meter per second, dy की meter meter से meter cancel, second उधर के चला जाएगा, तो आपकी unit क्या होगी, या तो आप newton per meter square second बोल सकते हो, newton per meter square second को हम पास कर भो सकते हैं, आपको पता है, newton में आपको अब आते हैं, बात करते हैं, kinematic viscosity, kinematic viscosity क्या है, dynamic viscosity upon divided by the density, newton को हम क्या लिख सकते हैं, kg per meter, kg per second square into meter, आपको पता ही है, kg per second square हम लिख सकते हैं, जब आपको इसको density से divide करोगे density, mass upon volume, तो यह mass से kg से kg की टर्म कर जाएगी, यानि कि उसमें आपका mass की कोई टर्म आने वाली नहीं है, समझ गया आप, इसके बाद हम बात करते हैं, स्टार्टिंग में, सबसे basic चीज है, kinematic link और element, देखिए, एक यह mechanism है, इसको single slider crank mechanism भी बोलते हैं, इसमें क्या है यह एक तरीके से आपका जो basic engine है, उसको show कर रहा है, देखिए, यह क्या है, यह आपकी crank है, यह connecting road है, और यह cylinder है, cylinder है यह piston है, यह piston है, अब टॉम में हम क्या करते हैं, सबसे बेल number of links को count करते हैं, यह number link जो ground हुआ आपका एक number link है, हमेशा fix को एक number link count करते हैं, लिंक number two, यह है link number three, यह है link number four, आपका यह slider है, अब देखिए, जो slider move कर रहा है, ऐसे, मतलब की linearly, तो जो यह linearly move कर रहा है, यहाँ पर भी यह link number one है, क्योंकि same, यह आपका link है, number one, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, क्योंकि यह fix link है, fix link जहाँ भी होगा, उनको हम same counting देंगे, number, वही same, एक ही link consider करेंगे, चाहिए, कहीं भी हो, तो link number one ही होगा, तो यह चार link है, इस पूरे element में, basically, चार link बहु सकते हो, यह element बहु सकते हो, अब उस link की necessity क्या है, देखिए, मैं definition को यहाँ नहीं बता रहा हूँ, definition आप बुक से पढ़ सकते हैं, मैं जो basic meaning है, उसको बत मदलब की, यह resist करें force को, यह deform हो जाए, ठीक है, number two capable हो, power को और motion को transfer करने में, जैसे अगर आप दो को यह motion दोगे, तो तीन link भी धरवाएगा, चार link आगे चलेगा, translate करेगा, ठीक है, to and from motion करेगा, classification की बात करूँ मैं, तो तीन तरह की classification है, link के, rigid link, flexible link, fluid link, ठीक है, rigid link, flexible link and fluid link, first of all rigid link में क्या है, deformation negligible होगी, बिल्कुल अगर मान लीजिए, link है, two or three, आपके एक तरीके से, deformation negligible है, rigid link की तरह काम कर रहे है, मैंने आपका बताया, connecting road है, cylinder है, piston है, और यह crank भी आ सकती है, flexible link, deformation होगी, within limit होगी, जैसे belt है, rope है, यह भी आपका एक तरीके से link का काम कर सकते है, और इनमें deformation आएगी, आप देख सकती है, slack, tension होता है, fluid link, देखी, interesting point है, power is transmitted because of the fluid pressure, देखी, जितने भी आपके hydraulic lift है, ram है, jack है, वो इसके अंटर आती है, ठीक है, यहाँ पर fluid link की तरह act करता है, एक यह example देखो आप, यह आपका hydraulic lift और ram है, यहाँ पर मैंने pressure apply किया, fluid ने pressure को transmit किया, और इसने heavy object को उठा दिया, तो यह fluid की वजए से यहाँ पर power transmission होई है, ठीक है, यहाँ पर fluid link की तरह act कर रहा है, देकिन कई बार question आता है, जो fluid machinery में क्या होता है, fluid turbine के आकर उसको ठकराता है, और blade को rotate कर रहाता है, तो क्या हो वहाँ पर fluid क्या वो link की तरह act कर रहा हो रहा है, नहीं, देखे क्यों, यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर क्या हो रही है, power transmission हो रहा है, power transfer हो रही है, energy transfer हो रही है, लेकिन वहाँ पर क्या हो रहा है, fluid अपनी kinetic energy को transfer कर रहा है, fluid वहाँ पर conversion हो रहा है, यहाँ पर transfer हो रहा है, यहाँ पर को conversion नहीं है, यहाँ वहां पर वहां समझ गया होंगे ठीक है नेक्स्ट है अभी भी लिंकी चल जोड़ा है अब यह type है type of link कैसे हो सकते हैं बाइनरी लिंक अगर ये देखिए आपको जिह अग्वान को दिखाया है मैंने अभी ये आप को बंपर लिंक आहँ ये दो as कर रहा है किसे को जोड़ता है 3back इदोसें को जोड़ा है दो मुझेर से बीजोड का है अब ने रेइंस्ट है ऱ्रteर्टी आपको पता है पृपको ऐसी गोच शाझ टिर तो फेर फिर हम क्या करें लेख सकते हैं यह इम praise बीच में डिलेटीव मोशन ठीक है तो कंडिशन क्या है रिलेटीव मोशन की सिस्टम मस्त है डो लिंक्स मिनिमम होंगे जब उनके बीच में कहा सकते हैं डिलेटीव मोशन है अब देखिए टाइप अपर लेटीव मोशन में फर्स्ट अफ ओल आता है है completely constrained motion का अगर आप मतलब समझेंगे तो यह constraint का मतलब है आपका required completely constrained motion मतलब कि जो अब देखिए क्या है आपको एक्जाम्पल के थिरूँ बताता हूं मैं देखिए यह यह दो लिंक आपके लिंक नंबर वन यह है और लिंक नंबर टू इसके अंदर slot के अंदर है और लिंक नंबर टू है उसका क्रो सेक्षन कुछ ऐसा है अब आप देखेंगे यह जो लिंक नंबर दो है के अंदर rotate नहीं कर सकता शिरफ और शिरफ to and fro motion कर सकता है मतलब कि यह तू एंड-fro motion कर सकता है अब completely constrained motion का मतलब क्या है जो यह इस इस असेंबली में कुछ ऐसा है कि यह हमें अपने आप डिजायर मोशन मिल रहा है टू एंड फ्रो हम नहीं मान लीजिए हमें ऐसा कोई सिस्टम चाहिए ऐसा कोई आपका रिलेटी चाहिए जिसमें रोटेशन ना हूँ तो इस सिस्टम में अपने आप इसकी जो मैनफ्येक्जिंग इस तरिके की है हमें कोई भी एक्स्ट्रा फॉर्स और नहीं करना पड़ा कि इसका रोटेशन नौ इसमें अपने आप भी रोटेशन नहीं होगा यह simple अपने आप to and from motion करेगा इसलिए यह self देखे में लिखा का self constrained motion है और यही actually में क्या हो तक हमारा desire ही होता है कि हमें जो चीज़ चाहिए हमारा हमें चाहिए तक ही सिर्फ to and from motion हो तो यह desire motion को हम यहां show कर रहें नेक्स्ट है successfully constrained motion successfully constrained motion इस प्रकार के motion मिलते हैं कि बहुत कम chance होते हैं completely constrained motion मिल जाए कि अपने आप self constrained motion आप समझ दिली यह constraint का मतलब यहां है कि हमें कौन सा required motion motion कैसा required है हमें successfully constrained motion का मतलब है कि यहां पर जो हमें motion चाहिए with the help of force हम वैसा motion को प्राप्ट करते हैं हमें naturally अक्कर नहीं होता है naturally अक्कर नहीं होता है जैसे आप पता है यह piston system cylinder arrangement आपका यह piston है यह cylinder है आपका और यह connecting road है number one link cylinder आपका number 2 link आपका piston है number 3 link आपका connecting road है देखिए आपको पता है कि piston और cylinder के बीच में clearance है यहाँ पर और यहाँ पर चाहें तो यह piston यहाँ पर इस cylinder के अंदर rotate दो सकता है प्रंतु आपने देखा होगा जब इस cylinder और piston arrangement में किसी इंजन में कि सिर्फ और सिर्फ पिस्टन two and from motion करता है two and from motion करता है लेकिन वह को rotate नहीं होता वो क्यों नहीं होता है जो connecting road है वह आपके आपने central line से इस तरीके से connect कर रखी है कि उसमें कोई भी टॉर्क आता ही नहीं कोई भी वो टॉर्क ही है हमें है रिस्पोंसिवल होता है किसी भी सिस्टम को rotate कराने के लिए ऐसे ही यह देखिए शाफ्ट इंफूर्ट स्टेप बेरिंग सम नंबर टू में आप देखिए इसमें क्या है जो यह आपकी शाफ्ट है इसके उपर मैंने फोर्स लगा रखा है अब यह क्या कर सकती है इसमें र हमारे डिजायर मोशन था हमें रोटेशन से मतलब नहीं था यहां पर हमने with the help of force किया किया है उसको constraint किया हमें रिक्वाइड मोशन मिला सेम इसी परकार जो श्रींज होती है डोक्टर के पास देखिए वह सिंपल अगर जब नॉर्मल कंडिशन में आप देखेंगे देखिए नंबर लिंक यह जो आपकी कैप हो गई बाहर वाली कैप और नंबर दो यह श्रींज आपकी लिंक हो गया देखिए किसी भी रिलेटी इसमें यहरोटेट नहीं करती है उसकेस में रोटेट नहीं करती है तो यह सेक्सेस्वुली कंस्टेंड Green Motion समझ आप बात को कि सेक्स सफ्वुली कंस्टेंड निरोंुशन है तुर देहिए अभी तक हमने बड़ा लिंक के क्लासिथिकेशन डिजिट लिंक फ्लेक्सिबल लिंक और फिर हमने पड़ा फ्लूड लिंक फिर उसके बाद टाइप्स पड़े बाइनरी टरनरी उसके बाद हमने टाइप्स जो लिंक्स हैं उनके बीच में किस पका रिलेटी मोशन हो सकते हैं हमने तीनों पड़ें दो पड़नी हैं हमने एक तो है एक तो यह है कुछ ऐसा है आपका देखी यह जो भार वाला जो element number one है और अंदर shaft element number two let me आपको दिखाता हूँ pen से यह आपका link number one है और यह आपका link number two है दिखराओ आपको अब यह देखी अगर यह जो अंदर वाला जो link है उसका cross section कुछ आपका circular है तो वो simple सी बात आपका translate भी कर सकता और rotate भी कर सकता यहां पर rotation प्लस translation दोनों मिलेंगे आपको और यह unconstrained motion है unconstrained मतलब incomplete constraint बोल दो यह unconstrained मतलब यह required motion नहीं हमारा ठीक है मतलब तीन परकार के motion है एक तो जिसको constraint किया जा सकता है एक naturally constrained हो एक जो constraint unconstrained motion ठीक है next हम बढ़ते हैं kinematic pair की तरफ pair और joint देखिए फिर से same figure को मैं यहां दिखा रहा हूं आपको देखिए एक जो link है वो दो link के साथ जुड़ा हुआ दो link तीन link के साथ जुड़ा हुआ तीन चार के साथ जुड़ा हुआ और चार एक के साथ वाफिस connect है तो कोई भी दो link जो आपस में जुड़े हुए हो ठीक है उनको आप pair बोलेगे वन और टू टू और त्री त्री और फॉर और फॉर और वन यह आपस में kinetic pair और होने की सिर्फ एक ही कंडिशन है मतलब दो और तीन के बीच में क्या होना चाहिए आपका मोशन रिलेटी मोशन अभी जो आमने अभी धुर देर पढ़ा है लेटी मोशन होना चाहिए अगर सेम विलोश्टिर का एक्सलेशन की तरह मूब कर रहे हैं विकांट से दिजार किन क्या विलोश्टिर के तरह मूब कर रहे हैं तो इसका मतलब वह सेम एक सिंगल लिंक की तरह में क्लासिफिकेशन करें उन देखी दो पेर के बीच में रिलेटी मोशन कैसा उसके अक्वर्डिंग भी हम उसको क्लासिफाई कर सकते हैं नमबर एक टॉनिंग पेर और इसको पि पिन से जोड़ दूं तो फिर्फ और शिर्फ यह एक तरीके से टर्निंग प्यर हो गया है ठीक है अब यहां पर देखेंगे टर्निंग प्यर है यह र Pang कर सकता है तो यह में फिरितमेर पूस्टे वेलेटी वर्टी मोस्ती तरुस्टम नहीं कर सकता तonceौकि यह बागी चीज भी बागी जो यह दोनों आपके लिंक हैं किसी और लिंक के साथ जुड़े होंगे थिक ए सिरसे इन दोनों के बीच में क्या हो सकता है housती हो सकती हैола सकती है नंबर दो है स्लाइडिंग प्यर और प्रिजमेटिक प्ले प्यर आपने देखा होगा देखो कि पिस्टन सिलेंड रेंजमेंट है जो दो नंबर लिंक है इस इस्टेक्ट विंक नंबर वन इट विल अनली ट्रांसलेट ट्रू फ्रोमोशन ठीक है यहां पर सिर्फ और आपका इसलिए आपका Sliding पिर है Sliding Joint भी बोख सकते है नमबर में क्या है आपका लिंक नमबर बनी यह है लिक नमबर टू यह यह प्योर रोलिंग में प्योर रोलिंग का मतलब क्या है कि रोलिंग विदाउट स्लिपिंग जो होती है इसलिप नहीं हो रहा है नमबर चार है आपका screw pair, screw pairs आप समझ गये होंगे nut and ball का example है, spherical pair में next में है ball in socket joint, example है ball in socket joint, जो ball है आपकी socket joint में कुछ ऐसी होती है, यह आपका socket है, यह ball है, link number one, link number two, 3D rotation का example है, जो आपके कंदे का जोड है, यह भी आपका spherical pair है, ठीक है, हम next किस तरीके से classify कर सकते हैं, according to the type of contact type of contact में dear क्या है, एक lower pair है, एक higher pair में, lower pair क्या होता है, देखी lower pair अभी आपको मैंने बताया, जो यह आपका turning pair है, इसमें आप देखेंगे, यहाँ पर पूरा का पूरा आपका सर्जो इस portion का, इस portion के साथ surface contact हो गया, पूरा surface contact है, तो यह 102 के साथ जो surface contact है, जहां हो, उसको lower pair और प्पेर बोल भोलते हैं higher pair में यहां पर क मैं फ्वालोर देखिया देखिए और के में पार है यहां पर बोटीमिन करेगा यह ट्लों पर परोनेचे मूब करेगा रहेने वाला है जो इसकी पुईंट है जो इसकी नौज है उसके साथ ही konntact में रहने वाला है कैम नमबर तीन है रेपिंग Okay रेपिंग के में क्या है कि देखिए पुली एंड यह बेल्ट का एक्जाम्पल है रोग प्युली का एक्जाम्पल है इनघ चैनल के प३ूली माने जाती है अभ ही तक हम ने जो पढ़ा है क्लासिफिकेशन और जॉइंट का मैं फिर से बता देता हूं अकोर्डिंग तो टाइप पुप रिलेटिव मोशन पढ़ लिया हमने टाइप उन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन कैसा उसके अकोर्डिंग को डिस्क्राइब किया है और अकोर्डिंग टुदा टाइप पर पर अब इन दोनों के बीच में रिलेटिव में निकालेते हैं एक पहले पहले आप इस फिगर की तरफ द्यान दीजिए यह आपका सिंगल सेम ही जो फोटो हम पीछे भी दिखाते आएं आपको वह ही है जिसको हमने बर्टिकल कर दिया यह आपकी क्रेंग यह कनेक्टिंग रोड है यह आपका स्लाइडर है यह नंबर लिंक वन आपका है नंबर दो लिंक नंबर तीन लिंक नंबर चार लिंक आपका स्लाइडर है और यह आपका लिंक नंबर वन क्योंकि यह वही फिक्स स्पोर्ट है फिक्स है फिक्स लिंक है ठीक है अब देखि इसे त्रीके से describe कर सकता हूं वह है यह माले जी यह मैंने कैम को यहां पर पिन ज्वेंट कर दिया है मतलब एक तरीके से त्री के बीच में चैन सबस्किन और कर साथा के बीच में बीच में। सकते हैं यहां पर in my surface point contact है और 3 और 1 भी किया आपका लोर पेर है लेकिन 2 ओर धई अर Егоर डिया है अब गोर करने वाली बात है यहां चार लोर पेर थे यहां संस्सक्राइब हुख क्या मॉशन स्थर्थ एक्विलेंट मोशन मिल रहा है तो इस제 स्था मेनिंग यह यह कि 1 higher pair is equivalent to the two lower pair, समझ रहे हो, क्योंकि one higher pair is equivalent, इसने दो lower pair को equivalent है, एक higher pair add करने से हमें same kind of motion मिल रहा है, जहां जो हमें 4 lower pair देते थे, आप समझ रहे हैं, अब हम वापपिस अपना continue करते हैं classification को, अभी तक देखिए, pair में हमने type किस परकार classify किये हैं, according to the relative motion, according to the contact, हमने फिर उसमें higher lower pair पढ़ाता है, उनके बीच में मैंने relationship आपको दिखाया है, आपकी सब थर्ड टाइप पर आते हैं, according to the type of closure, self-closed pair, self-closed pair आपने जैसे ज़र देखा, ये आपका cam और follower का ये example ले लेते हैं, के साथ contact में रहने वाल है, due to the action of weight or gravity, next है force close pair, आपने देखा होगा जो आपके घर में दर्वाजे होते हैं, के पीछे एक link लगा होता है, automatic door closure में, कि जैसे आप निकलते हैं, उसके बाद वो दर्वाजे तुरंत अपने आप बंद हो जाता है, ठीक है, वो force close pair का example आपका, ठीक है, यहाँ पर यह force लगाएगा, तो उसको क्या बोलती है, force close pair, ठीक है, जिस परकार हमने link को describe किया था, binary, turnary, quardinary में, उसी परकार हम different type of pair और joint को describe करेंगे, कि देखिए हमने यहां पर दो links को जोड़ दिया है, तो इसको हमने बोल दिया है binary joint, यहां पर हमने तीन link को जोड़ हüm हुआ है, यहां से हमें क्या पता चलता है, 1 ternary is equal to 2 binary, समझ रिए बात को, जो 1 ternary है, वो 2 binary है, यानि कि 1 2 और 2 3, अब कभी आपका मन करें कि 1 3 को भी आप जोड ले, लेकिन वो naturally है, उसको हम नहीं जोड़े, ठीक है, बतो 1 ternary is equal to 2 binary, ऐसी quaternary में क्या है, 4 link को जोड़ दिया है, है 1223 और 34 को देखिए 12 को जोड़ दिया है और 23 को जोड़ा है तो 13 अपने आप मिल गया आपको naturally और ऐसी 14 आपको naturally मिल गया है ऐसी आपने जब 234 को जोड़ा तो 24 भी आपको naturally form हो गया है ठीक है लेकि इसलिए इस वज़े से हम इसको तो नहीं करेंगे तो one quaternary is equal to three binary आप देख सकते हैं 1223 और 34 यह फिकर से आप साफ क्लियर है और यह साइड में मैंने लिख भी दिया है ठीक है one quaternary is equal to three binary तो हमने different type of pair और joint भी discuss कर लिए है next हम बढ़ते है kinematic chain की तरफ kinematic chain क्या है kinematic chain क्या है यह आपको फिगर आपको व्यात है नमबर लिंक वन यह है लंबर लिंक टू यह है नमबर तीन लिंक यह है नमबर चार आपका slider है जो ट्रू एंड फ्रो मोशन कर रहा है जब यह इस तरह मूव करेंगी लिंक और नमबर ऊन लिंक सेंteen आगया है सेंटेटचलिंगतर फिक्स लिंक तरह ठीक है जैन आपको पता है यह पूरी इसको नमेट जिए पूरी टक कैने मेंगे इसको यानिम्तिक चिंद बलेंगे कब ठीक है भी द्ऌर लेकिनी आप यख पर यहां पर यह भी फिक्सको सेम नमीक देते मैं आपको पहले पता चुका हूं २ी निंस般 पर उसको चेन बोलेंगे ठीक है और इन में सारी चैन में क्या होना चाहरी रिलेटी निमोशन होनाची सेम कंडिशन है जो कानेमेटिक पेर वाली थी आउल रिलेटी मोशन इन दिस क्लोज चेन आर्दक कंस्ट्रेंड मतलब डिजायर मोशन होना ची जिस परकार का आप चाहते हैं ठीक है एंड थर्ड जो आपकी जो पहले में डिसकस कर चुका हूं वन लिक मस्ट भी फिक्स कानेम कंडिशन को फुलफिल कर रहा है फर्स्ट लिंक लास्ट लिंक की साथ कनेक्ट है और आपका फिक्स भी है एक लिंख ठीक है अब जैसे मैं इसमें मोशन दूंगा नंबर निंक नंबर दो में इस तरव ठीक है तो चाहर नंबर लिंक इस तरव करने लग जाएगा चैन को ही mechanism जब आपड 이제 मोने और वह आपको उन पिडिवाज से जहां पर आपको आउट पूट मिले यह जँआ को आउट्पीट मिलेगा यह आपका इनपूट है ठीक है तब इसको again मलेंगे जब इसमें ईन जब किसी चैन में इन्पूट दिया जाए और आउटूट प्राप्त हो तो इसको हम मेकनिजम बोलते हैं ठीक है अब उसी मेकनिजम को अगर हम यूटिलाइज करें यह तो आपको मेकनिजम दिख रहा है शिरुफ अब इसी चीज़ को हम यूटिलाइज करें तो यह मशीन मन जाती है अब इसी क पंच आएगा उसमें से पंच कर देगा और फिर वापी चला जाएगा फिर इस प्लेट को आगे सरकादू फिर पंच करेगा फिर आगे चला जाएगा तो इस जब मेकनिजम को यूटिलाइज मैंने किया तो इट विल एक्ट ऐसे मशीन समझे रहा बात को क्या डिफ्रेंस ह चैन में मेकैनिजम में और मशीन में चैन बेसिकली चीज तो चैन ही मेकैनिजम है लेकिन उसमें इनपूट और आउटोट का फरक है और जब हुआ को उसको इटुलाइज करने लग जाए तो वो क्या हो जाएगी मशीन का काम करेगी नेक्स ए डिग्री ओफ्रीडम और मोव की element की और पेर की आप बुक्स से पढ़ी लेंगे जो मीनिंग क्या है डिग्री फ्रीडम का वो समझते हैं देखिए एक अब्जेक्ट है आपका औपजेक्ट मैंने कोडिनेट सिस्टम में रख रखा है यह देखिए अगर किसी परकार से मौ खोई कर सकता है और समझ गयोंगे तो maximum number of motion इसके 6 हो सकते हैं और अब मैं degree of freedom की बात करूँ इस समय तो इसके degree of freedom 6 है माल लीजिए मैंने यहाँ पर कोई restriction लगा दी अब यह x direction में move नहीं कर सकता ठीक है यह भी यहाँ पर x direction में इसका motion possible ही नहीं है तो degree of freedom क्या हो गई 6 जो maximum number of motion हो सकते थे minus restraint इसका मतलर क्या motion which are not possible और permitted ठीक है यह degree of freedom का आपका formula हो गया अब lower pair के case में देखते हैं lower pair में दो आपके link आ जाएंगे ठीक है अब देखिए दो दो link आ गई अब यह थीक है अब इनके बीच में सिरफ और सिरफ rotation ही possible है तो इसके degree of freedom क्या है दो links के बीच में lower pair के बीच में विसकी degree of freedom वन हायर पेर की degree of freedom दो हो जाएंगी क्यूं आपको पता है वन हायर पर इस इकल टू टू लोवर पर जैसे हमने पीछे डिसकस किया है एक exception है उसको आप याद रखिए spherical pair है spherical pair ऐसे तो होता तो लोवर फेर है लेकिन उसके degree of freedom तीन है इसको आप याद रखेंगे इस PC परकार जो thermodynamics में भी आपके degree of freedom तीन है ठीक है PVT यह आपके degree of freedom नेक्स्ट अभी तक अब हम पढ़ रहे है degree of freedom of the planar mechanism 2D planar mechanism आपके gate किस लेवस में सिर्फ 2D planar mechanism की degree of freedom निकालना है 3D की नहीं तो हम 2D तक ही रहेंगे देखिए एक object है simple link है माल लीजिए XY plane है plane आप समझ गयोंगे जैसी कागच है यह plane है मतलब हम Z direction में नहीं जा सकते है अब X और Y में रहेंगे इसको plane बोलते है ठीक है जैड डिरेक्शन में चल जाएंगे तो वह 3D हो जाएगा Y और X में रहेंगे तो वह 2D है तो 2D plane mechanism से हमें deal करना है तो यह जो link है आपका यह X direction में भी जा सकता है और Y direction में भी जा सकता है और यह rotate भी कर सकता है इस plane में वहां लीजिए यह जो link यह है आपका यह आपका X direction में भी जा सकता है और Y direction में भी जा सकता है और साथ की साथ rotate कर सकता है ठीक है यह आपके maximum number of motion कितने है इस link के और object के two translation X और Y में one rotation तो तीन है ठीक है अब हम degree of freedom हमें लेकिन हमें यह तो एक सिर्फ link की है हमें अब पूरे system पूरे mechanism की निकाननी है इस पूरे system की degree of freedom क्या है जिसमें number of link कितने है एक दो तीन और चार चार link है उसकी degree of freedom of mechanism degree of freedom of planar mechanism निकालने के लिए एक रूल दिया हुआ है कृट्सबेक ने कृट्सबेक एक्वेशन है F is equal to three time of L minus one minus two J minus H minus FR यह देखिए सब चीज़े मैं आपको बताता हूं L क्या है number of links है links आपको पता यहां चार है ठीक है और जे क्या है number of binary joint number of binary joint आपको पता है binary joint हमेंशा lower pair होते हैं अभी हमेंने पीछ binary joint कितने हैं एक दो तीन और यह चार यह भी binary joint मतलब lower pair ठीक है यहां पर आपके binary joint है है चार है चार binary joint है यह तीन है बताइए यहां पर आपके एक मिलमा भी देख लेता हूं यहां पर आपके इतने binary joint हैं मेरी साफसे तो चार होने चाहिए एक मिलमा आपके बिल्कुल ठीक तीन नहीं है चार ही है चार है binary joint और H क्या है number of higher pair number of higher pair ठीक है number of higher pair कितना हो जाएगा देखिए इस case number of higher pair इस case में तो कोई भी number of higher pair नहीं है higher पर आपको पता है क्या होता होटा point contact होता है यहां पर कोई point contact नहीं है अगर और number यहां पर 0 Fr हर motion में जैसे जैसे हर हर mechanism में H नहीं होता है वैसे ही FR भी हर mechanism में नहीं होता है FR क्या है number of those motion which are not the part of this mechanism ठीक है देखें मैंने नीचे मलब इसको मैं आपको आगे बताऊंगा इस example को मैं नीचे भी solve कर रखा है आपका link आपके 4 है जो binary joint है वो भी आपके इस चार है एक जोएंट टीक है एक जोईट दो pea तीन चोईट और चौथा जोइट आपका number 1 और चार लिंक के कुकी binary joint का मतलब है higher ठीक है दो यह चार और पर फ। स्रेल लौर यहा क pillar बेलाभ मातलब है लोऊटर पेयर और यहां पर एक और चार के बीच में भी आपका लोवर पेर है ठीक है है एच आपका है पर यहां पर जीरो है और एफ पार क्या है नमबर ओफ दोज मोशन वी चारदा नोट पार्ट अब इस मेकनिजम अभी इस पॉइंट को मैं आपको स्लाइड में समझाऊंगा तो यहां पर एफ और कोई है नहीं को ऐसा मोशन नहीं है जैसे आप इसको यहां मोशन देंगे तो तीन आगे चलेगा और चार टू एंट फ्रो मोशन करेगा ठीक है एफ और जीरो है आप इस एल और एच इस एल और जे को इस एक्वेशन में मोशन लिच दमर वह दो जो सलोट में है नंबर चार लिंक की अब ध्यान से देखें यह मोशन अगर यहां मेंगर कुछ भी मोशन दो भी ना तो यहां पर रखने कि के टेंडेंसी रखता है तो यह इस पूरे सिस्टम का पूरे मेकेनिजम का पार्ट नहीं है यह सफ एक तर थैर नहीं यह पेंद्स अ मद她 आपके चार ही हो गए जोंट आपका एक जोंट यह एग को सब्सक्राइब मोशन जो सिस्व्टम पारण नहीं हlaw यहां पर यहां पर डिजर वीड जीड़ा अब दो तो यहां है लेकिन अब इसकी सेल्फ टेंडेंसी नहीं है मूब करने की सरकने की जॉइंट आपके वही चार है यहां पर जीरो गया और दिगरी फ्रीडम यहां पर आपकी एक हो गई है ठीक है अब डिगरी ओफ्रीडम ओफ कैम को डिसकस कर लेते हैं डिगरी फ्रीडम वन आपका जो यहां पर क्या है लोवर पेर है क्योंकि जो पिन है जोइंट है पिन जोइंट है यहां पर नंबर दो पर लिंक आपका कौन सा हो गया यह आपका हो गया यह जो जिस लोट में अपन डाउन मूव कर रहा है तो यहां पर भी लिंक वन ही आ गया और यहां पर भी आपका क्या ह कोई है नहीं ऐसा कोई भी मोशन नहीं है जो पार्ट नाव सिस्टम का और जब भी आप इसको कड़ बैक डालेंगे तो फिटी डिग्री फिडम आपकी एक आईगी एक बात नोट करने लाइख है यहां पर डिग्री फूरिडम इन कैम इस ऑलवेज मन कोई भी कोशन आपको के आपका कैम में आप देखिए कुछ special case जिसमें यह एफ वन आ रहा है जीरो आ रहा है तो आ रहा है या फिर नेगेटीव आ रहे हैं का मीनिंग क्या है देखिए एफ जीरो का मतलब है कि यह एक तुर्ट्चर और फ्रेम है मतलब structure और frame का मतलब आप समझ गए होंगे structure और frame का मतलब कुछ इस प्रकार जो आपने railway bridges पर देखे होंगे उनको ऐसे कुछ आपने देखा होगा railway bridges पर ठीक है तो यह इनको structure इनको structure और frame बोलते हैं ठीक है जब वहाँ पर आपको relative motion जब bridges पर हो तो आपको वहाँ पर आपको उसकी motion क्या सकता नहीं है इस मस्ट बीड नहीं तो गिर जाएगा तो वहाँ पर हम degree of freedom उस mechanism की वो system की जीरो रखते हैं अब यहाँ पर देखो तीन यहाँ पर कोई बीडिग्विशन में डालोगे तो जीरो आएगी यहाँ पर कोई भी motion और पावर का transmission नहीं है बट फोर्स ट्रांस्मिट होता है जहाँ पर भी आपका फ्रेम उस्ट्रक्चर हो यानि की degree of freedom जीरो वहाँ पर आपका शिरो फ्रस्रो फोर्स ट्रांस्मिट ऊगा power और motion ट्रांस्मिट नहीं होंगी लेज दने जीरो आजाए किसी केस में आपका सिर्ट आज़ाए देखिए जामप्ल ईbilir है फिक्स लिंग है करा लिंक लंबर दो लिंग कि नमबर तीन लिंग भी जैसे अगर मैं यहाँ पर इसमें मोशन देना भी चाहूं तो यह जरा भी लिंग नमबर लोग लिंग को सरकने भी नहीं देगा यह एक तरीके से इसमें रुकावट आ गई है अब इसी आपके चार लिंक हैं जोइंट आपके इतने हो गए एक पाइनरी जॉइंट है लोवर पेर हैं समझदेवा बात को हाईर पर कोई है नहीं आप डिकर्जबर के क्विशन में डाल दिए डिग्रेव फ्रीडम आपकी माइनस वन आ जाएगी ठीक है एफ इस इकल टूवन की बात करूं मैं एफ इस इकल टूवन इस दा वट विच वी लिंक चार है चार जॉइंट हो गए आपके एक दो तीन चार पर कोई है नहीं डिग्री फीडम वन आ गया ठीक है डिग्री फीडम वन का मतलब क्या है जब आप एक इंपुट दोगे तो आपको एक आउट्पुट जो रिड़ जो रिक्वाइड आउट्पुट है वो मिल दो आगया तो आपको इसमें मिनिमम्म टू इंपुट देने पड़ेंगे जबकि हमारी कोशिश क्या रहती है कि नंबर ओफ इंपुट कम से कम दिया जाए इसलिए हमें जो आपका एक प्रसिर आपको एक मोशन देना पड़ेगा हमें आफट ज्यादा करने पड़ेंगे ज देहिए यह एक्जामपल है आपका दो एक्जामपल है इनमें हम समझते हैं यह आपका ग्राउंड है यह आपका ग्राउंड है लिंक नंबर वन फिर यह आपका लिंक नंबर टू लिंक नंबर त्री लिंक नंबर फोर लिंक नंबर फाइव लिंक नंबर शिक सेवन एट न यह कुछ ऐसा आपका structure है कुछ structure है या कोई भी mechanism है अब हम देखते हैं देखिए इसमें पहले आपको समझने वाली चीज़ क्या पहले तो इंदिंक की नाम मैंने औरेंज कलर से लिख दिये हैं अब देखिए जो यह joint है जो यह joint है यह कैसा joint यह यह तर्णेरी जोईंट है इसने यह link यह link और यह link को जोड़ा हुए सेम इसी तरीके से टरंएरी जोईंट है यहाonge genius संज़ता हुआ से ढूब बात को सिरफ यहाँगी यहां पर दो ही लिंक्स जुड़े हुए Alfie यहां जहां पर भी आपको टर्मरी जोएंट दिखे वहां पर आप 2-2-2-2-2-2-2 लिख दी क्योंकि हमें सिरफ यह होता है कट्ट रखेक्वेशन में वहां पर बाइनरी जोएंट के आशकता होती है ठीक है आपको बताना भूल गया कि जो डिखेक्वेशन है उसको कैसे पर तेरा में से बारा जो आए हैं च्छे जगां मैंने दो लिखा हुआ है और एक जगां सिर्फ बाइनरी जॉएंट है वहां से जॉएंट आए हैं अब आपको कुछ कर्द बैक डालोगे तो आपकी डिग्री फीडम बना जाएगी अब यही कोशन मैंने सिर्फ और सिर्फ क् है यहाँ पर यहां पर अब यहां पर जो चार लिंग थे अभिया पर एक ही वा मिलेकर्क थीए आपको मिलेगा तो यहां पर सिंपल सिंसिक्ट से बाइनरी हैर यहां पर समझे बात को लिंक करेंगे और आपको जो जौ tentang भाइनरी जौय ऑनारी है वो नो है क्यों है दो तो ह bulb करनी जौयंट है एक और दो ठीक है दो turning joint यानि चार हो गए binary joint 1 turnary joint is equal to 2 binary joint और 5 आपके binary joint है ठीक है इसमें डालोगे आप तो degree of freedom 0 आएगी आपकी degree of freedom 0 आएगी तो इसका मतलब अव much structure है और degree of freedom less than 0 आएगी इसका मतलब that run सूपरστ्रक्चर है समंख़र बात को मैंने बताए यह सूपर श्रक्चर होता है जिसके डीडियर फीड हम आपकी ले जी RO asp अब इसका जो meaning है degree of freedom का वो क्या है mean degree of freedom का main meaning यही है यह आपको number of input बताता है आपको जो required output है in chain में वो प्राप्त करने के लिए कितने आपको number of inputs है है वो degree of freedom बताता है degree of freedom अगर one हापका तो एक input चाहिए गार दो है तो दो है ठीक है और zero or one के case में आप समझी गए है जीरो और minus one के case में आप समझी गए है कि वो super structure है वो हिलने वाले नहीं है ठीक है अब कुछ जगह आपको मिलेगा कि spring भी लिंग की दरीके से SPRING है एक तरिके से प्रिंग है उसको कंप्रेस किया ब्याद कर सकता है और जो इन दो लिंक के बीच में भी क्या है उसको हम इसको कर सकते हैं direction कर सकते हम AIज सब्सक्итादेव कि इस त्रीके से आप उस कर्सबěk equation को याद कर सकते हैं देखें कर्ण याद करने का यह यह पहली बात खाओ नब्ड यूफ लिंग है अबेशे perspectives को सकती है अद्द कर रहे हैं तो 3 time of L होगा क्योंकि degree of freedom 3 है minus 1 क्यों किया क्योंकि एक fix आपका एक link fix आपका minus 2 time of J J क्या है binary joint binary joint क्या होते है आपके lower pair होते है lower pair में यानि कि surface contact होता है और surface contact में सिर्फ और सिर्फ rotation permit होता है यानि कि एक binary joint आपके 2 motion को constraint और resistant कर देता है मलब की 2 motion के उपर बंदिशे लगा दी था आपकी समझे रहे हो बात को minus 2 time कर दिया उसको 2 को कम कर रहा है 2 degree of freedom को कम कर रहा है जितने joint होंगे वो 2 को उसके 2 गुना कम करेंगे motion को उसके degree of freedom को कम करेंगे इसलिए 2 time से multiply किया minus 1 time of HQ किया आपको पता है एच क्या है higher number of higher pair और higher pair की degree of freedom 2 times होती है lower pair से समझे रहे हो बात को यहाँ पर 2 times हा तो यहाँ पर single time आप समझ गए होंगे बात को अगर फिर भी समझना है तो आप इसको याद कर सकते हैं या फिर एक बाद फिर कोशिश कीजी चीज को रिपीट कीजिए मैं फिर मैं रिपीट कर देता हूं 3L-1 Q किया क्योंकि एक fix हाप का joint 2JQ किया क्योंकि एक जो आपका binary pair है आपके दो motion को रोग देता है बंदी से लगा देता है constraint कर देता है constraint कर देता है और higher pair है सिर्फ एक motion को रोकता है दो degree of freedom को बनाए रखता है एक को रोकता तो एक minus किया जो higher pair जो lower pair है वो दो को रोकते हैं तो दूर time minus कर दिये मैंने और यह L-1 Q क्यों किया क्योंकि एक fix है और FR हार एक में नहीं होता वह आपको system देख कर समझना पड़ता है कि यहां पर कोई ऐसा motion है जो part है जो part नहीं है mechanism का वह एक पार है तो यह आपका आज का lecture complete होता है ठीक है तो दोस्तों आप मुझे यह बताए कि आपको यह lecture कैसा लगा कैसे मैं improvement कर सकता हूं और मुझे बताएं में जरूर और मैं कोशिश करूँगा कि मैं next lecture जल्दी सी जल्दी आपको provide करा सकूँ कल ही या परसो जल्दी सी जल्दी मैं कोशिश करूँगा ठीक है thank you जल्दी मिलते हैं